नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है Technology Keeda चैनल के अंदर। और लास्ट वीडियो में हम लोगों ने देखा था कि हम लोग कैसे Identity को ऐड करें। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग जो हैं Identity को Customize जो है वो कैसे करें। तो नेक्स्ट वीडियो जो होगा वो Identity को कस्टमाइजेशन के लिए होगा और इससे जो नेक्स्ट वीडियो होगा उसमें आप लोगों को बताया जाएगा कि रोल जो है वो कैसे क्रिएट करें, क्योंकि उसके बाद में हम लोग क्लेम्स पर भी आएंगे। लेकिन वन बाय वन स्टेप्स जो हैं हम लोग पूरे करेंगे। तो हम लोग सबसे पहले आप लोगों को बताया जाएगा कि आज जो बताऊंगा वो बताऊंगा कि कस्टमाइजेशन कैसे करें। आप लोगों के जो मॉडल फोल्डर होता है उसमें आप लोगों के पास एप्लीकेशन यूज़र क्लास होती है। इसमें आप लोग प्रॉपर्टीज़ जो हैं वो ऐड कर सकते हैं और वो प्रॉपर्टी आप लोग जो हैं रजिस्टर में भी ऐड कर सकते हैं। जैसे कि आप लोगों ने लिखा प्रॉप स्ट्रिंग, जैसे कि आप लोगों ने लिखा फर्स्ट नेम और सेकंड प्रॉपर प्रॉप में आप लोगों ने लिखा string last name, prop string address. तो आप लोगों ने लिख दिया है फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और एड्रेस। और यही चीज़ें आप लोगों को आप लोगों के रजिस्टर फॉर्म में दिखानी होती हैं। तो आप लोग क्या करते हैं, सबसे पहले आप लोग जो हैं अकाउंट टैब में जाइए। देखिए एरियाज़ में Identity, पेजेस, अकाउंट, और अकाउंट में जाने के बाद में जैसे ही आप लोग जाते हैं तो यहाँ पर आप लोगों को सिंगल पेज जो है वो दिखाई दे देते हैं, razor pages. Register dot C S H T M L है, इसमें आप लोग register dot C S H T M L पर जाइए। यहाँ पर देखिए आप लोगों के पास कोड बिहाइंड फाइल मिलती है और register dot C S H T M L पर आप लोगों को फ्रंट एंड मिलता है। तो आप लोग जो हैं यहाँ पर ऐड कर सकते हैं अपने जो पेजेस होते हैं उनको आप लोग जो हैं यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग register dot C S H T M L में जाएंगे। यहाँ पर देखिए हम लोगों को क्या ऐड करना होगा। आ, आप लोगों को ऐड करना होगा, सबसे पहले जब हम लोग रजिस्टर करेंगे तो हम लोगों को वो चीज़ मिलनी चाहिए, मिलनी चाहिए। तो इस इस कोड बिहाइंड फाइल के अंदर आप लोगों को दो मेथड मिलते हैं। यहाँ पर मिलता है आप लोगों को ऑन गेट एसिंक मेथड मिलता है, रजिस्ट्रेशन के दौरान ऑन गेट एसिंक मेथड मिलता है, और यहाँ पर मिलता है ऑन पोस्ट एसिंक मेथड। जब आप लोग जो हैं कुछ डाटा गेट करने होते हैं तो आप लोग जो हैं ऑन गेट एसिंक का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर रिटर्निंग यूआरएल ही दिए हुए हैं, अदरवाइज आप लोगों को एम्प्टी जो टेक्स्ट बॉक्सेस हैं वो ही शो करने होते हैं। तो आप लोग जो है ऑन पोस्ट एसिंक का मेथड यूज़ करेंगे और साथ ही यहाँ पर कुछ प्रॉपर्टीज़ जो हैं जो हम हमने अभी लिखी हैं वो आप लोग यहाँ पर बढ़ा देंगे। जैसे कि इनपुट मॉडल के अंदर आप लोगों ने प्रॉपर्टीज़ जो हैं जो आप लोगों के एप्लीकेशन यूज़र क्लास के अंदर हैं, तीनों की तीनों प्रॉपर्टीज़ जो हैं जस्ट आपको कॉपी करनी है और आप लोग जो है रजिस्टर क्लास के अंदर Register dot C S H T M L dot C S के अंदर आप लोग जो है पेस्ट कर देनी है। कहाँ पर आप लोगों ने पेस्ट की है? इनपुट मॉडल। इनपुट मॉडल से ही एक प्रॉपर्टी जो है बाइंड प्रॉपर्टी बनी हुई है, उसका नाम है इनपुट। आप लोग समझ गए होंगे कि इनपुट मॉडल जो है वो एक क्लास है और इनपुट मॉडल टाइप की एक प्रॉपर्टी है जिसका नाम है इनपुट। ठीक है, तो अभी हम लोग ऑन पोस्ट मेथड के अंदर जाएंगे और ऑन पोस्ट मेथड में यहाँ पर देखिए एप्लीकेशन यूज़र क्लास के अंदर यूज़र नेम, ईमेल और ईमेल लिखा हुआ है। हम लोग यहाँ पर क्या डालेंगे, हम लोग यहाँ पर डालेंगे हमारा जो फर्स्ट नेम है, लास्ट नेम है वो भी। तो हम लोगों ने लिखा फर्स्ट नेम, देखिए आ चुका है और इसमें जो वैल्यू है वो इनपुट से आ जाएगी, इनपुट डॉट फर्स्ट नेम। ये देखिए फर्स्ट नेम आ चुका है। उसी प्रकार आप लोग जो है एड्रेस वगैरह भी फिल कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं एड्रेस वगैरह फिल करूँगा तो यहाँ पर मैं लिख दूंगा last name, input dot last name और एड्रेस भी मुझे फिल करना है तो मैंने यहाँ पर लिखा address equals to input dot address. किसी को कोई अगर प्रॉब्लम है तो मुझे वो कमेंट कर सकता है और पूछ सकता है कि उसको क्या प्रॉब्लम हुई Identity को Customize करने में। तो यहाँ पर मैंने लिख दिया है। अब आप लोगों को क्या करना है, इसकी जो रजिस्टर फाइल है C S H T M L, उसमें भी आप लोगों को एडिट करना होगा क्योंकि हम लोगों ने फर्स्ट नेम और लास्ट नेम लिखना है। तो यहाँ पर आप लोग जस्ट इसको कॉपी कर लीजिए ईमेल वाले फॉर्मेट को और यहाँ पर जस्ट इससे ऊपर वाले फॉर्मेट पर आप लोग जो हैं इसको पेस्ट कर सकते हैं। जैसे कि इनपुट डॉट ईमेल की जगह आप लोगों को लिखना है फर्स्ट नेम, ईमेल को रिप्लेस कर दिया है मैंने फर्स्ट नेम के साथ, ये देखिए रिप्लेस हो चुका है। उसी प्रकार आप लोग जो है लास्ट नेम भी यहाँ पर इंसर्ट कर सकते हैं। आ, अगर कोई किसी का क्वेश्चन हो तो ज़रूर पूछें, क्योंकि इसके बाद में मुझे एक सजेशन मिला है कि लाइव क्लासेस का, तो मैं वैसे तो कोचिंग जो है वो देता हूँ और लेकिन जो लाइव क्लासेस हैं उसके बारे में मैं सोच रहा था। तो अभी सोनम कुमारी ने मुझे बोला है कि वो लाइव क्लासेस के लिए ज्वाइन करना चाहती है, तो मैं ज़रूर लाइव क्लासेस ज्वाइन करूँगा और आप लोगों को पढ़ाऊँगा कि एक्चुअल में कैसे जो है वर्क किया जाता है। तो सबसे पहले आप लोग ASP.NET CORE जो है वो इसी के ज़रिए सीख लीजिए। लेटर सेशन में जैसे ही मुझे वन थाउजेंड सब्सक्राइबर और वगैरह मिल जाते हैं तो मुझे लाइव सेशन की फ़ीचर्स जो है वो मिल जाती है, कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स भी मिल जाती हैं। तो प्लीज़ जल्दी से जल्दी जो है सब्सक्राइब करवाने की कोशिश करें ताकि मैं जो है लाइव सेशन के अंदर आ सकूं।
क्योंकि वन थाउजेंड सब्सक्राइबर जो है वो मुझे चाहिए होते हैं उन सभी चीज़ों की फंक्शनलिटीज़ को यूट्यूब में लेने के लिए। तो मुझे आप लोग सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकॉन भी प्रेस कर, करें। तो ये देखिए फर्स्ट नेम लास्ट नेम और ये वगैरह मैंने ऐड कर लिए हैं। अब मैं जैसे ही गेटिंग स्टार्टेड पर क्लिक करता हूँ और मैं रजिस्ट्रेशन के लिए कॉल करूँगा तो मुझे फर्स्ट नेम लास्ट नेम और ईमेल एड्रेस वगैरह सारा सब कुछ दिखाई देगा। हम वन बाई वन जो है वो डाटा को क्रिएट भी करेंगे। यहाँ पर क्रिएट भी सेक्शन क्लियर हो जाएगा, देखिए, और फर्स्ट नेम लास्ट नेम में वैल्यू जो है वो चली जाएगी, प्रॉपरली जो है वो डाटा इंसर्ट हो जाएगा आप लोगों की Identity टेबल के अंदर। तो यहाँ पर आ, कोई रजिस्ट्रेशन का नहीं है, लेकिन हम लोग जो है वो पहुँच जाएंगे इस पाथ के ज़रिए Identity अकाउंट। और आप लोगों का जो रजिस्टर होता है तो यहाँ पर लॉगिन की जगह मैं यहाँ पर लिख देता हूँ रजिस्टर। तो हम लोग रजिस्ट्रेशन के दौरान पहुँच चुके हैं फर्स्ट नेम लास्ट नेम और एड्रेस। एड्रेस में सिंगल लाइन दिखाया है, हम लोगों को चाहिए है यहाँ पर टेक्स्ट एरिया, हम लोगों को सिंगल लाइन नहीं चाहिए है। तो यहाँ पर जो इनपुट है उसमें आप लोग जो है टेक्स्ट एरिया लिख सकते हैं। यहाँ पर इनपुट की जगह आप लोग लिखें टेक्स्ट एरिया, और ये कभी भी सिंगल लाइन में ख़त्म नहीं होता है, इसीलिए आप लोग यहाँ पर लिखें टेक्स्ट एरिया। उप्स, मैंने टेक्स्ट लिखा है यहाँ पर, तो आप लोग टेक्स्ट एरिया लिखें। जस्ट इसको आप लोग कॉपी कर लें और यहाँ पर भी आप लोग जो है इसको पेस्ट करते हैं। ये देखिए टेक्स्ट एरिया जो है वो यहाँ पर लिखा जा चुका है। किसी को कोई समस्या है तो वो बोल सकता है, क्योंकि मल्टीपल लाइन के लिए हम लोगों को टेक्स्ट एरिया ही चाहिए होता है ताकि वो प्रॉपरली उस चीज़ को दिखा सके। तो यहाँ पर एक बार के लिए फिर से ऑफ करना होगा और मैं दोबारा से इसको रन करता हूँ तो आप लोगों को जो टेक्स्ट एरिया है वो विजिबल होगा। तो दोस्तों जो Identity का कस्टमाइजेशन है ये बहुत थोड़ा सा ज़्यादा जो है वो जो टॉपिक्स हैं वो लंबे हैं। देखिए टेक्स्ट एरिया बन चुका है और इसमें भी ये बन चुका है। कितने भी टेक्स्ट आप लोग जो हैं उसमें लिख सकते हैं एक बार के लिए। फर्स्ट नेम जैसे कि मैं लिखता हूँ यहाँ पर, आ, मैंने लिखा तरुण, लास्ट नेम मैंने लिखा सैनी। उसके बाद में मैं लिखता हूँ यहाँ पर आ, आ, जैसे कि मेरा एड्रेस जो है वो मैं लिख देता हूँ और यहाँ पर मैं ईमेल जो है वो लिख देता हूँ Tarun at the rate of Outlook dot com, मेरा ऑफिशियल मेल लिख देता हूँ। उसके बाद मैं पासवर्ड लिख देता हूँ।
तो रजिस्ट्रेशन के दौरान जो है आप लोगों का जो है देखिए अनहैंडल्ड एक्सेप्शन आ चुका है, occurred while processing the request. SQL exception है invalid column name address, first name last name. क्यों? आप लोगों ने कभी भी जो फर्स्ट नेम लास्ट नेम लिखने के बाद में क्या आप लोगों ने माइग्रेशन जो है वो अप्लाई किया है? नहीं किया है। तो जब भी आप लोग कोई प्रॉपर्टी ऐड करें तो सबसे पहले आप लोगों को माइग्रेशन तो करना ही होगा। तो सबसे पहले आप लोग पैकेज मैनेजर कंसोल में जाएंगे और यहाँ पर आप लोग टोटल माइग्रेशन जो है वो कितने लग चुके हैं वो देखिए। पहले सबसे पहले आप लोग जाइए माइग्रेशन के अंदर थर्ड फिफ्थ लग चुके हैं। हम जो है फर्स्ट लगाते हैं, फर्स्ट इसमें नहीं लिखा हुआ है पैकेज में। चलो आ, हम लोग सेवन्थ लगा लेते हैं या सिक्स्थ लगा लेते हैं। तो वन बाय वन प्रोसीजर जो है वो अच्छा होता है। तो हम लोग लगाते हैं ऐड माइग्रेशन सिक्स्थ। मैंने माइग्रेशन जो है वो सिक्स्थ अप्लाई कर दिया है। अब आप लोग जो है अपडेट डाटाबेस कर सकते हैं अपना। जैसे ही आप लोग अपडेट डाटाबेस करते हैं तो वो प्रॉपर्टी जो है आप लोगों की फर्स्ट नेम लास्ट नेम जो है वो ऐड हो जाती है। तो माइग्रेशन के दौरान भी आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर फर्स्ट नेम लास्ट नेम जो है वो ऐड हुआ है एड्रेस के साथ। तो अब आप लोग अगर रजिस्ट्रेशन करेंगे तो आप लोगों का रजिस्ट्रेशन जो है वो सक्सेसफुली जो है वो हो जाएगा। तो अब जो है आप लोगों को वो एरर जो है वो शो नहीं होगा, क्योंकि हम लोगों ने डाटाबेस के अंदर वो प्रॉपर्टी जो है वो ऐड कर दी है। तो हम लोगों ने लिखा यहाँ पर तरुण, लास्ट नेम में लिखा एक्स वाई जेड और ईमेल में लिखा वन तरुण, पासवर्ड डाल देता हूँ। अगर किसी को कोई क्वेश्चन पूछना है तो ज़रूर पूछ सकता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये देखिए लॉगिन हो चुका है और सेव मैं कर देता हूँ पासवर्ड्स को। देखिए तो इतना आसान है, आप लोग ऑथेंटिकेटेड हो चुके हैं किसी भी ऐप के लिए। और मैं ये चाहता हूँ कि दोस्तों आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा सीखें, तो उसके लिए आप लोग बेल आइकन प्रेस करें और सब्सक्राइब करें, ताकि मैं लाइव सेशंस के लिए भी कभी कई बार आप आ सकूँ। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।